अपने कमरे के खिड़की से राज ने दुखद नजारा देखा। प्रकृति के क्रोध ने बाहरी दुनिया को बदल डाला था। शांत गलियों में भी बवंडर का राज था। राज की कार भी उसी प्रकोप की शिकार बन गई थी। पानी में डूबी हुई जैसी दिख रही थी। बीमा होने के बावजूद राज जानता था कि जल प्रलय के बाद गाड़ी को खुद नहीं चालू करना चाहिए। एजेंट ने उसे सलाह दी थी, एक सतर्कता की आवाज़ जो तूफान की रोंगटे खड़ी कर देती थी। उसे याद था, अगर आप दावा करना चाहते हैं तो बाढ़ में गाड़ी को चालू न करें, बल्कि सर्विस स्टेशन तो कर ले। राज के मन में उत्सुकता और सतर्कता के बीच जंग हो रही थी। उसे अपनी कार की जांच करने की आस थी, लेकिन सही सलाह को मानने की भी इच्छा थी। आखिरकार राज ने अविचल बुद्धि के साथ बुद्धिमानी का चयन किया। उसे पता था कि धैर्यवादी रहने से उसकी प्रिय संपत्ति को उचित देखभाल मिलेगी।